अब यह क्या कर रहे हैं पलस्तर है पक्ता तो जो कि अब देख सकते हैं पलस्तर हो रहा था अब उदर एक बंदा जो के खिड़का साथ कर रहा है यहां का रस्ता भाई जो के कल निकाला क्योंकि इदर से आना जाना इतना नहीं होता तो उसको उस तरफ लगाएंगे हम इसको भी करवानी है पलस्तर इसको भी करवाना रहता है अब है यह अब इदर लगाएंगे और दूसरे अगे अधर दूसरे आगे अधर दूसर आप देख सकते हैं किता समान पड़ा है इस सब को साफ करना है कलर करना है देन इसको कहीं नगा देना तो यह अभी नीचे गिरा हुआ था आप देख सकते हैं इसमें मुहम्मद का नाम लिखा हुआ है तो पता नहीं यहां का भी ठेंक देते हैं इसको हम कहां रखें एक मिनट आयुए अब हम एक काम गलने हैं दिसे जो हमारी तर पाई हम इदर खोली थी आप देसकतें इसको वह आप पता नहीं क्या कहते हो अब तो अपनी लेंग वेंग केते हैं तो यह अमने इसकी आलत बहुत बुरी थी तो इसको अमने दोया था ना तो अब तो इसको हम लगाते हैं, इसको हम च्राइ करते हैं, यहां बादी चार पाई, पहले हम इसको जल्दी जल्दी खोल लगा है, अब इसमें यह थोड़ा सा खराब है, तो इसको हम काटे थे हैं, अब यह जो इसका खराब है, इसको हम ने कार दिया, दोस्तों आब यह देख सकते हैं, हमने यह कैसी अच्छी, वन साइड हो गया है, अब यह दूसरे साइड करना है, तो चलो, इसको हम ने चारपाई जो के आदी बना ली है, बाकी जो आदी है, वो शाम में बनाएंगे, क्योंकि अब धूब बहुत हो रही है, तो पाम नहीं हो रहा है, आप देख सकते हैं, अब अब हम यह जो लेबर चल रही है, इतनी दूप पगरा हो रही है, बेन को हम यह शर्बत देने आए, तो अब हम क्या करते हैं, जो कल हमने आम तोड़े थे, तो उनको जो के बोक्स हैं, उनमें अंदर डालके उनको पेक करते हैं, तो यह बोक्स हम उठा लेते हैं यहां से चलते हैं आप है दूप तो देखो दोस्तो अब कर रहे हैं यहां में तली प्येते हैं आप है अभी वहां आप है अभी हम ने अभी हम वहां जो भी कर्टिश तो चलो हम इनको टेक करते हैं अभी हम दोस्तों इदर हम कपड़े प्रेस करते हैं हम सिंगल लोग हैं आपको तो पता है हमें कौन करके देगा कप्रेश तरी तो हम अपने कपड़े खुदी इस तरी करते हैं कपड़े प्रेस कर लिए अभी नमाज का टाइम हो गया है वदू कर लिया बस हम जा रहे हैं नमाज पे नमाज के बाद आते हैं ना आते हैं देन फिर आपके साथ हैं तो हम दो बजे आली नमाज पढ़के आ गया है अभी काम चल रहा है आप देख सकते हैं यह हमारे चाचा जो के इतनी कर्मी हो रही है उपर जाके देख गर्मी कितनी है उपर जाके देख पर पता लागा देखो विचारे काले हो गया पूरे दूप में यह गंगू बाद्शा यह सुपा से चाचू लगे हो थे इस टैंक की में इसको पलस्तर किया है आप देख सकते हैं यहां का अभी बस यह फरिश बनाना है है आई अला है इसनी सारी दूप कौन ही ही लोग कहां से आते ही इसके लिए इतना खौर हो रहे हैं अब देखो काम देखो इस चिंची के लिए कितना खौर हो रहा है हमारा जो यह द्राइवर है ने यह भी एक नंबर का बुथ हूए पता भी था जब इससे चिंची आ रहे है तो फिर इतर गाड़ी खरी करने का पाइदा है इसको आगे कर देते हैं और कार को पिछे इदर खड़ा कर देते हैं थोड़ा सा भी हमें काम होता है कार को निकालो बाहर फिर इसको निकालो फिर कार को अंदर तो यह सामान था जिसके लिए यह लोडर निकाला आप दे सकते हैं सरफ इन सामान के लिए और यह सामान कहा था इधर जहां पर हम जाते हैं खास करने यह हमारे गंगू बाक्षा दोस्तों इतना कोई दिमाग खड़ाब किया हुआ है इस एक तो इस नेट ने और दूसरा लाइट ने लाइट भी नहीं है सुबास है और नेट ने भी हद करके रख दिये सुबाद च्छे बज़े की मैंने वीडियो अपलोड की थी लेकिन वह अ अब आप खुद अंदाद लगाओ कितना नेट सेलो है अप्या पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ आईए वाईएस बनो और देश को समागा चारी के बड़े अब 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 लोग में तब तक अबना बहुत सारा ख्याल रखना दूआ में आद रखना लाब सेज़